आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
आइए देखते हैं यहाँ पे एक प्रश्न, निम्नलिखित को घातांक के रूप में लिखकर सरल कीजिए। कोष्ठ में दो पे घात कितना है? दो गुणे तीन पे घात दो बटा में दो पे घात तीन गुणे छः पे घात दो उसके पूरी के घात दो है, ठीक। तो आइए देखते हैं यहाँ पे क्या है आपका, दो पे घात कितना है? दो और गुणे तीन पे घात कितना है? दो और बटा में दो पे घात तीन और गुणे छः पे घात कितना है? दो, ठीक। इसके पूरे के घात कितना है? दो। अब हमें क्या करना है, इसको हल करना है, ओके। अब इसको हल करने के लिए देखिए हम क्या लिखेंगे, यहाँ पे दो पे घात कितना दो और गुणे तीन पे घात दो लिख सकते हैं, ठीक। और बटा में दो पे घात तीन और फिर गुणे में क्या लिख सकते हैं, दो गुणे तीन पे घात कितना दो, ठीक, और इसके पूरे के घात कितना दो, ओके। अब देखिए हमें पता है कि ए पे घात एम गुणे बी पे घात एम हो तो क्या होता है, ए गुणे बी पे घात कितना एम होता है, ठीक। तो अब यहाँ से क्या हो जाएगा अपना, अब यहाँ से हो जाएगा दो पे घात दो गुणे तीन पे घात कितना दो, और नीचे आपका क्या हो जाएगा दो पे घात तीन और गुणे दो पे घात कितना दो और गुणे तीन पे घात कितना दो, ठीक। इसके पूरे के घात कितना दो। तो यहाँ से देखिए हम इसको क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे लिख सकते हैं दो पे घात दो, ठीक, और गुणे में तीन पे घात कितना दो, ठीक। और यहाँ पे देखिए दो पे घात कितना है तीन और दो पे घात दो। तो देखिए हमें पता है कि ए पे घात एम गुणे ए पे घात एन क्या होता है, ए पे घात एम प्लस एन होता है, ये घातांक के नियम से होता है, ठीक। तो यहाँ पे अब नीचे क्या हो जाएगा, नीचे हो जाएगा आपका दो पे घात, यहाँ पे तीन दो कितना हो जाएगा पाँच, और गुणे तीन पे घात कितना हो जाएगा दो, इसके पूरे के घात कितना दो। अब देखिए एक चीज और हमें पता है कि ए पे घात एम बटा ए पे घात एन क्या होता है, ए पे घात एम माइनस एन होता है, ठीक। तो इस प्रकार अब ये क्या हो जाएगा, ये दो पे घात दो माइनस पाँच, ठीक, और गुणे में क्या हो जाएगा तीन पे घात दो माइनस दो, ठीक, इसके पूरे के घात कितना दो। अब यहाँ पे देखिए क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा अपना दो पे घात माइनस तीन और गुणे में क्या हो जाएगा तीन पे घात जीरो हो जाएगा, इसके पूरे के घात दो। अब देखिए हमें पता है कि ए पे घात माइनस एन एक बटा ए पे घात एन और ए पे घात जीरो आपका एक के बराबर होता है, तो इस प्रकार तीन की घात जीरो क्या हो जाएगा एक के बराबर हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, एक बटा दो पे घात तीन, ठीक, और फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा? गुणे में एक और इसके पूरे के घात दो हो जाएगा, ठीक। तो अब यहाँ पे क्या आ जाएगा? ये आ जाएगा आपका एक बटा दो पे घात तीन, ठीक, और इसके पूरे के घात कितना? दो आ जाएगा, ठीक। अब पुनः घातांक के नियम का प्रयोग करेंगे। ए पे घात एम और इसके पूरे के घात एन क्या होता है? ए पे घात एम गुणे एन होता है, ये घातांक के नियम से, ठीक। तो इस प्रकार ये क्या हो जाएगा? एक बटा दो पे घात कितना हो जाएगा? छह हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? देखिए एक बटा दो गुणे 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 एक बटा दो। हमने क्या किया? एक बटा दो को छह बार लिख दिया, दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ दूना सोलह, सोलह दूना बत्तीस, बत्तीस दूना चौसठ, ठीक। तो यहाँ पे जो आपका मान आएगा वो कितना आ जाएगा? एक बटा चौसठ। तो ये हो जाएगा आपका उत्तर। धन्यवाद।
Class सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।